गुंजन सक्सेना जी, सर मेरा यूट्यूब चैनल हेल्दी फूड का है, तो इसे हम कैसे कोर्स में बना सकते हैं? कोर्स ही कोर्स बना सकते हो इस पे। गुंजन जी, अगर आप हेल्दी फूड में हैं तो आप लोगों को हेल्थ और वेलनेस के ऊपर गाइड कर सकते हैं। हेल्थ और वेलनेस मतलब नॉट नेसेसरीली वेट लॉस, लेकिन एक ओवरऑल हेल्थ स्टेमिना बढ़ाने के लिए, लॉन्जिटिविटी बढ़ाने के लिए आप ये सारे सब्जेक्ट्स यूज कर सकते हैं अपना कोर्स क्रिएट करने के लिए। Okay, there are so many options. Ajay Kumar कह रहे हैं सर मैं गारमेंट शॉप चलाता हूं, is it useful for me? Of course, मेरा भी गारमेंट्स का दुकान है, मैंने अपने दुकान को ऑनलाइन सेलिंग के लिए नहीं किया है। ओके, ध्यान देना इस बात पे, इस, इस बात को समझने की कोशिश करना। हर सॉल्यूशन हर बिजनेस के लिए नहीं होता। जैसे मैं खुद साड़ियों का व्यापारी हूं और मैं वेबसाइट्स बनाता हूं, मैं Digital Marketing सिखाता हूं, लेकिन मैं अपनी साड़ियां वेबसाइट से नहीं बेचता क्योंकि मेरा काम होलसेल का है। मैक्सिमम हम होलसेल करते हैं, तो वहां पर जब तक साड़ी का फोटो निकालें, उसके डिटेल्स मैं अपने चैनल पे डालूं या अपने वेबसाइट पे डालूं, और जब तक ट्रैफिक आए तब तक तो यहां माल बिक जाता है। तो मेरा इनफ्लो और आउटफ्लो इतना ज्यादा है कि मैं अपने स्टोर को ऑनलाइन नहीं ले जा सकता। तो मैंने अपने वेबसाइट को ब्रांडिंग के लिए रखा है, प्रेजेंस के लिए रखा है। तो इस तरीके से अजय जी, आपके बिजनेस के अनुसार आपको बहुत इंटेलिजेंट कॉल्स लेने पड़ते हैं कि आपको क्या करना है। सिर्फ हमें वेबसाइट बनाना आता है, इसका मतलब हम उसी को बनाएं और उसी को चलाएं, चाहे जो हो जाए, this will be waste of effort. मैं बिल्कुल ये नहीं कहता कि हमें यही करना है हर किसी के लिए। मेरा कहना है कॉमन सेंस सबसे ज्यादा यूज करेंगे। आपके कॉम्पिटिटर्स क्या कर रहे हैं उनको स्टडी कीजिए। हो सकता है कि आपको वो कुछ और नया सिखाएं। The strategy that is working for them, उस स्ट्रैटेजी को स्टडी कीजिए और फिर उसे इंप्लीमेंट करेंगे। ये आपके एग्जिस्टिंग बिजनेस के लिए है। साथ में Digital Marketing में ऐसे कई सारे ऑप्शंस हैं जो सीख कर, अपना कर आप अपने लिए और इनकम के सोर्सेस क्रिएट कर सकते हैं। So think on those lines. Pushpendra Singh, मेरा शॉप एग्री पेस्टिसाइड का है, मैं चाहता हूं कि मोर कस्टमर्स और मोर ऑनलाइन प्रोडक्ट्स ऑर्डर करना है, मैं Agriculture Specialist हूं। तो पुष्पेंद्र जी, आपको सबसे पहले अपना यूट्यूब का चैनल शुरू करना चाहिए और उस पे लोगों को आपके प्रोडक्ट्स और उनके यूजेस और प्रॉब्लम्स के बारे में और नॉलेज और इंफॉर्मेशन देनी चाहिए। आज एग्रीकल्चर की इंफॉर्मेशन यूट्यूब पर बहुत ज्यादा सर्च की जाती है, स्पेशली यंग फार्मर्स से। जो आज की नई पीढ़ी है जो खेती कर रहे हैं, आज वो यूट्यूब पे बहुत कंटेंट सर्च करते हैं। तो आप कंटेंट बनाना शुरू कीजिए, ये मेरा सजेशन है आपको। कपिल कह रहे हैं, जब मैं 10 साल पहले एक बहुत इनोवेटिव प्रोडक्ट डेवलप किया था, लपक रेडमिक्स इंस्टेंट टी, उस समय मैं सही मार्केटिंग ना होने के कारण सफल नहीं हो सका था। ओके, अब मैं अपने प्रोडक्ट दोबारे से लॉन्च करने ऑनलाइन मार्केटिंग करना चाहता हूं, प्लीज गाइड करें सर जी। तो सबसे पहले तो आप अपने प्रोडक्ट्स का एक पूरा का पूरा इकोसिस्टम क्रिएट कीजिए कपिल जी, और यहां पर हम Digital Marketing सिखा रहे हैं। आप जो पूछ रहे हो उसमें ये सारे टूल्स यूज होंगे, लेकिन ये एक स्ट्रेटेजिक कॉल है और मार्केटिंग की स्ट्रेटेजी क्या होती है, क्या होनी चाहिए, ये आपसे बेहतर कौन समझ पाएगा। तो मैं जो आपको सिखा रहा हूं, जो भी नॉलेज मैं आपको कोर्सेज में दे रहा हूं, वो सब सीखिए, उसको प्रैक्टिस कीजिए और फिर उस बिना पर आप अपने कॉल्स लेना शुरू कीजिए। That is all I can give you right now. Seema Tiwari ji कह रही हैं, सर मैं एस्ट्रोलॉजी एवं टैरो के लीड्स आवाम कस्टमर्स आने चाहिए, उसे डेवलप करना है। अगेन सीमा जी, आपको बहुत सारी वैल्यू देनी पड़ती है यूट्यूब पर और अलग-अलग माध्यमों पे, और वहां पर आपको आपके लीड्स मिलेंगे। Okay, start giving value and create your influence. Himanshu Patidar कह रहे हैं, how can this course help me to grow back in my job and network marketing business? In every way. ये क्या सवाल है? In every way. How can this help you? It can help you in every way. आप नेटवर्क मार्केटिंग बिजनेस में ग्रो नहीं कर पाए, उसके कारण पहले ढूंढेंगे और फिर उसे ग्रो करेंगे। तो थैंक यू सो मच, आज के लिए इतना ही है। साइन ऑफ कर रहा हूं गाइस। मैं हूं संदीप भंसाली, Digital Azadi का रचयिता। निकल पड़ा हूं एक मिशन पर, हेल्प करना चाहता हूं कम से कम 10 लाख लोगों को। चाहता हूं कि आप सब मुझसे Digital Marketing सीखिए, इसे अपनाइए अपनी जिंदगी में और इसकी मदद से मस्त अच्छे पैसे कमाइए। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। जय हिंद।